आज के इस video के अंदर हम बात करेंगे can we give water to the electrically shocked person, मतलब कि अगर किसी व्यक्ति को बिजली का झटका लगता है तो उस केस में क्या हमें उसे पानी देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए। दोस्तों यह सवाल कई सारे लोगों में काफी ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करता है, क्योंकि कई जगह पर ऐसा बोला जाता है कि कभी किसी व्यक्ति को electrical shock लगता है तो उस केस में आप उसे कुछ भी पीने के लिए मत दीजिए, ना ही कुछ खाने के लिए दीजिए। और कई सारे लोगों का ऐसा मानना होता है कि कोई भी व्यक्ति अगर घायल होता है तो उस केस में हमें उसे थोड़ा पीने के लिए पानी देना चाहिए ताकि वह होश में आ जाए। तो आखिर यहाँ पर जब electrical shock किसी को लगता है तो उस केस में क्या करना सही है और क्या गलत, वही आज की इस video में हम बात करेंगे। तो बिना ज्यादा देर करे video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों इस टॉपिक को समझने के लिए सबसे पहली चीज आपको यह पता होना चाहिए कि जब भी किसी व्यक्ति को अगर electrical shock लगता है तो उस केस में सबसे पहले वो इलेक्ट्रिकल का शॉक उस पर्सन के हार्ट पर अटैक करता है, मतलब कि जो पर्सन का जो दिल होता है उस दिल पर अटैक करता है। अब यहाँ पर कई लोग बोलेंगे आखिरकार डायरेक्ट हार्ट पर, मतलब दिल पर क्यों असर पड़ता है इलेक्ट्रिकल का शॉक का। तो देखिए एक सिंपल सा नेचर है, जैसा कि आपने खुद ने ऑलरेडी कई बार सुना या देखा भी होगा कि जब भी हमारे साथ में कोई भी दुर्घटना होती है तो उस केस में हमारा जो हार्ट होता है वो हार्ट काफी तेज बीट करने लग जाता है, काफी तेज धड़कने लग जाता है। तो एक हार्ट का नेचर है, कुछ भी चीज होगी तो हार्ट बीट बढ़ जाएगी, यानी जो हमारा हार्ट है, दिल है, इसमें कुछ ना कुछ अनबैलेंस होने लग जाता है कुछ भी बॉडी के साथ गलत होने पर। तो इसी तरह अगर कभी किसी व्यक्ति को काफी तेज सीरियस इलेक्ट्रिकल का शॉक लगता है तो उस केस में अगर उसको हैंड से इलेक्ट्रिकल का शॉक लगा है तो उस केस में ये हाथ पे तो काफी तेज शॉक लगेगा, साथ ही साथ जो उसका जो दिल होगा उस हार्ट पे वो इलेक्ट्रिकल का शॉक डायरेक्ट अटैक करेगा। अब यहाँ पर अगली चीज हमें यह समझना जरूरी है कि अगर किसी व्यक्ति के हार्ट में electrical shock अटैक करता है तो उस केस में क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों देखिए जो हमारा दिल होता है, इस दिल का काम क्या होता है, इस दिल का काम होता है कि हमारे जो भी शरीर के अंदर जो ब्लड है, जो भी हमारा खून है, उस खून को पूरी बॉडी में सर्कुलेट करते रहना, घुमाते रहना। और अगर ये हार्ट हमारा ब्लड को पूरी बॉडी में सर्कुलेट नहीं करेगा, मान लीजिए कि ये किसी व्यक्ति के हाथ में या पांव में ब्लड को सर्कुलेट करना बंद कर देता है, तो उस केस में उस व्यक्ति का हाथ या पांव काम करना बंद कर देगा, वो पैरालाइज हो जाएगा। क्योंकि हमारे बॉडी के हर एक पार्ट को खून की जरूरत होती है और ये खून पहुंचाने का काम हमारा हार्ट ही करता है। जब कभी किसी व्यक्ति को इलेक्ट्रिकल का शॉक काफी तेज लगता है तो उस केस में यह दिल हमारा जो ब्लड सप्लाई कर रहा है, जो पूरी बॉडी में हमारा ब्लड सप्लाई कर रहा था, ये पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई रोक कर सिर्फ और सिर्फ हमारा जो ब्रेन होगा इस ब्रेन को प्रायोरिटी देगा कि सबसे पहले ये हमारे ब्रेन में ब्लड को सर्कुलेट करे और बाकी की जो भी पूरी बॉडी है उस बॉडी में ब्लड को सर्कुलेशन रोक देगा। इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से सिंपल सी बात है, हमारी पूरी बॉडी के अंदर अगर ब्लड सर्कुलेशन नहीं जाएगा तो हमारी जो पूरी बॉडी जिस तरीके से वर्क करना चाहिए वो उस तरीके से पूरी तरीके से वर्क नहीं करेगी। अब यहाँ पर कई लोग एक क्वेश्चन यह करेंगे कि आखिर ऐसा क्यों है कि ये सिर्फ ब्रेन में ही हमारे ब्लड का सर्कुलेशन करेगा हार्ट, बाकी बॉडी में नहीं करेगा। तो दोस्तों ये हमारा हार्ट का ऐसा ही नेचर है, ये इस तरीके से ही बना हुआ है कि अगर कोई ऐसी दुर्घटना होती है तो यह ब्लड सिर्फ हमारे ब्रेन में ही, सबसे पहले दिमाग में ही फ्लो कराता रहता है। आपने कई बार सुना होगा किसी इंसान की बॉडी पैरालाइज हो जाती है, मतलब कि उसकी पूरी बॉडी काम करना बंद कर देती है, लेकिन वो इंसान जिंदा होता है, वो चीजें समझता है, सुनता है। तो ऐसा क्यों?
ऐसा इसी वजह से क्योंकि उसका जो हार्ट है, उसका जो दिल है, वह दिल सिर्फ उसके ब्रेन में ही ब्लड के सर्कुलेशन को करा रहा है। तो यहाँ तक तो आपको ये सारी बातें पता चल गई कि आखिर हार्ट का क्या काम होता है और अगर कोई अनहोनी होती है तो उस केस में हमारा हार्ट किस तरीके से अपने काम में बदलाव कर देता है। लेकिन हमारा सवाल तो कुछ और है। हमारा सवाल ये कि अगर किसी व्यक्ति को इलेक्ट्रिकल का शॉक लगता है तो उस केस में हमें उसे पानी देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर इसका डायरेक्ट जो आंसर होता है वो होता है नो। आप किसी भी ऐसे आदमी को जिसको सीरियस इलेक्ट्रिकल का शॉक लगा है, जब तक वह पूरी तरीके से होश में नहीं आ जाए, वह पूरी तरह से कॉन्शियस ना हो जाए, तब तक आप उसे ना ही कुछ पीने के लिए देंगे ना ही कुछ खाने के लिए देंगे। कई सारे लोग ये बोलेंगे क्या हम उसे जूस दे सकते हैं, जूस में तो हमारी ताकत होती है। नहीं दोस्तों, ऐसा हमें कुछ भी नहीं देना। आखिर ये सब क्यों नहीं देना, तो इसको भी मैं आपको फटाफट से एक मिनट में समझा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, जब भी हमारी बॉडी के अंदर कुछ भी चीज हम पीते हैं या खाते हैं तो सबसे पहले वह चीज हमारे पेट के अंदर जाती है और वह खाना और पानी हमारे पेट से छोटे-छोटे टुकड़ों में बदलकर इंटेस्टाइन में जाता है, मतलब हमारी आंतों में जाता है। लेकिन दोस्तों जैसे मैंने बताया कि जब कभी काफी तेज electrical shock लगेगा तो उस केस में हमारा हार्ट बाकी बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट नहीं कर रहा होगा। इसकी वजह से जो हमारी आंतें हैं ये सभी सही से काम नहीं करेगी। इसकी वजह से हमारा जो खाना है वो खाना पचा नहीं पाएगी बॉडी, और इस केस में उस पर्सन की बॉडी जो भी आपने खाने के लिए दिया या पीने के लिए दिया है वो वापस से वॉमिटिंग के जरिए बाहर कर देगा। अगर हमने किसी पर्सन को कुछ खाने के लिए दिया और उसने वॉमिटिंग कर दी, उल्टी कर दी, तो उस केस में पहला नुकसान तो ये होगा कि उसकी बॉडी डिहाइड्रेटेड हो जाएगी, मतलब कि उसकी बॉडी में जो पहले से भी पानी था, जो उसको मिनरल्स ताकत जो मिल रही थी, वो भी उसकी बॉडी से हट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। या फिर दूसरी चीज ये भी हो सकती है कि वह जो उसने कुछ खाया है या पिया है वह उसके पेट से इंटेस्टाइन आंतों में तो नहीं गया पचने के लिए, वह गले से होते हुए उस आदमी के जाके लंग्स में फंस सकता है, उनके फेफड़ों में फंस सकता है, जिसकी वजह से उसको सांस लेने में तकलीफ भी हो सकती है। तो दोस्तों यही कुछ मुख्य रीजन होते हैं जिसकी वजह से हमेशा मना किया जाता है कि किसी भी electrical shock person को आप पीने या खाने के लिए कुछ भी ना दीजिए जब तक कि वह पूरी तरीके से कॉन्शियस नहीं हो जाता। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का ये वीडियो काफी हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति आप इलेक्ट्रो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।